Hello and welcome to yet another video of NBB news. मेरा नाम तोहिदुर रहमान है, मैं हूं टीम next big brand से और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि ritesh agarwal ने यहाँ पे MPL यानी कि mobile premier league को ज्वाइन कर लिया। उनके सीरीज़ बी का जो राउंड है उसमें यहाँ पे ritesh agarwal ने कुछ अमाउंट जो है इन्वेस्ट किया है। क्या है पूरी खबर वही मैं आपको बताने वाला हूँ, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबा दीजिए ताकि हम ऐसी जब भी कोई नई वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। Mobile premier league या फिर यूँ कह ले MPL ने जो है यहाँ पे ओयो के फाउंडर ritesh agarwal के R A M P L holding P T E से $500,000 यहाँ पे जो है उन्होंने रेज किए हैं। इसके साथ ही ये बताया गया है कि इस fantasy sports platform में पैसा इन्वेस्ट करने के लिए ritesh agarwal ने जो है इस एंटिटी को पिछले महीने ही जो है खड़ा किया है। मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो ये infusion हुआ है R A M P L holding की तरफ से, यहाँ पे जो है ये, अ, MPL के 90 million dollar series B round में जो है ये हुआ है। वहीं पे एन ट्रैकर ने जो है इस फंडिंग की जो रिपोर्ट है उसको एक्सक्लूसिवली रिपोर्ट किया है, जहाँ पे अब ये बताया गया है कि ये जो MPL है जो कि 3 साल पुराना startup है उसकी जो है यहाँ पे अब जो वैल्यू बताई जा रही है वो यहाँ पे कुछ 450 मिलियन डॉलर जो है वो बताई गई है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे R A M P L holding की जो फाइलिंग्स है वो यहाँ पे ये शो करती है कि इन्होंने जो है फाइलिंग यहाँ पे Singapore से की है, जहाँ पे ये जो एंटिटी है वो रजिस्टर यहाँ पे October 2 तारीख की हुई थी। इसके साथ ही यहाँ पे MPL ने जो है ritesh agarwal को 44 प्रेफरेंसेस शेयर अलॉट किए हैं, जहाँ पे जो issue price बताया गया है एक शेयर का वो $11,333.3 बताया गया है हर एक शेयर के लिए, जो कि उन्होंने R A M P L से $500,000 रेज किए हैं उसके बदले। इसके अलावा यहाँ पे ये बात भी नोट करने लायक है कि Agarwal ने जो है रिसेंटली अरोआ वेंचर्स करके एक और एंटिटी यहाँ पे Singapore में उन्होंने खड़ी की है, जहाँ पे ये बताया कि इस एंटिटी का मकसद ये है कि वो जो भी ग्रोथ स्टेज startup है उसमें इन्वेस्ट करना चाहते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि जो अभी रिसेंटली MPL में ritesh agarwal ने इन्वेस्ट किया है, बताया यह गया है कि उन्होंने यहाँ पे अरोआ वेंचर से कोई भी पैसा उसमें इन्वेस्ट नहीं किया। वहीं पे मैं बता दूं कि जो अरोआ वेंचर्स है इसको अभी जो मैनेज कर रहे हैं सीईओ जो कि गौरव गुलाटी है, उन्होंने यहाँ पे ये बताया कि अभी जो है, अ, अरोआ वेंचर्स को किसी भी इंडियन startup में अभी उन्होंने इन्वेस्ट नहीं किया है और आगे आने वाले टाइम पे वो लोग ऐसा इन्वेस्ट करने को सोच रहे हैं। मैं आपको बता दूं कि एनट्रैकर ने जो है यहाँ पे इस अरोआ वेंचर्स के बारे में जो है एक्सक्लूसिवली जुलाई में ही इस साल जो है रिपोर्ट किया था। अरोआ वेंचर्स जो है वो ritesh agarwal के द्वारा रिसेंटली ही, अ, Singapore में स्टार्ट की हुई एक एंटिटी है, जहाँ पे उनका मेन मकसद ये है कि वो लोग जो है अर्ली स्टेज startup जो भी हैं उसमें इन्वेस्टमेंट करने के लिए ये जो है ritesh agarwal ने इस एंटिटी को खड़ा किया है। वहीं पे जो अरोआ वेंचर्स हो इसको यहाँ पे R A C O holding company जो है उसको स्पॉन्सर कर रही है, जहाँ पे ritesh agarwal जो है यहाँ पे 100% स्टेक इस इन्वेस्टमेंट फर्म में ओन करते हैं। इसके अलावा अरोवा वेंचर्स का यहाँ पे ये कहना है कि वो लोग ऐसे ग्रोथ स्टेज बिजनेसेस जो कि कंज्यूमर टेक्नोलॉजी और लेजर इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर्स में आते हैं उसमें अपना जो है पैसा इन्वेस्ट करने को देख रहे हैं, जहाँ पे ये बताया गया है कि वो लोग ऐसी कंपनीज को प्रेफर करेंगे जहाँ पे जो स्केल करने की पोटेंशियल वो हाई हो, इसके साथ ही वहाँ पे जो है प्रोवन यूनिट इकोनॉमिक्स हो, ऐसा उन्होंने बताया है। वहीं पे मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो भी investment R A M P L holding ने की है वो यहाँ पे जो भी एम पी एल का सीरीज बी राउंड था उसके तहत यहाँ पे किया गया है। इसके अलावा इस राउंड को जो है लीड कर रहे थे एस I ji global, जहाँ पे ये बताया गया कि कई सारे वेल नोन एंजल जो है इसमें इन्वेस्ट किया है इस कंपनी में, जहाँ पे कुछ मैं अगर नाम बताऊँ तो यहाँ पे इंक्लूडेड है आपके हरीश चावला, अमरीश राव, जितेंद्र गुप्ता, गौरव मुंजाल, पवर कुमार ओंगले और शुभम गुप्ता। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि एमपीएल की शुरुआत जो है यहाँ पे सितंबर 2018 में हुई थी, जहाँ पे एमपीएल जो है वो थर्ड पार्टी डेवलपर्स के साथ काम करता है। उसके बाद जो भी उनके जो गेम है वो अपने प्लेटफॉर्म पे वो पब्लिश कर देता है, जहाँ पे जो यूज़र्स है वो यहाँ पे स्किल बेस्ड गेम्स में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, जैसे कि आपका क्रिकेट हो गया, पजल हो गया, चेस हो गया या फिर क्रॉसवर्ड हो गया, जहाँ पे वो लोग पार्टिसिपेट करके कैश प्राइजेस भी जीत सकते हैं। वहीं पे यहाँ पे एमपीएल की माने तो उन्होंने कहा है कि अब तक जो है वो यहाँ पे 60 प्लस गेम से ज़्यादा इंक्लूड कर चुके हैं अपने प्लेटफॉर्म पे। इसके साथ ही उनका जो यूज़र बेस है वो अब 6 करोड़ प्लस हो गया है। वहीं पे यहाँ पे एमपीएल का ये कहना है कि उनके प्लेटफॉर्म पे इस आईपीएल के बाद से जो है यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली है, जहाँ पे अब जो टोटल प्लेयर जो है वो यहाँ पे सात गुना से ज़्यादा जो है इस आईपीएल सीजन में बढ़ चुके हैं। वहीं पे उन्होंने ये कहा है कि यहाँ पे जो है हंड्रेड परसेंट सर्च जो है वो डाउनलोड्स में देखने को मिला है। इसके अलावा एमपीएल जो है वो फ़िलहाल इंडिया के अलावा यहाँ पे जो है इंडोनेशिया में भी मौजूद है। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे fantasy gaming स्पेस में पिछले छः महीने में जो है बहुत सारा एक्शन देखने को मिला है, जहाँ पे जो एमपीएल के राइवल है ड्रीम इलेवन, उन्होंने यहाँ पे प्राइमरी और सेकेंडरी इन्वेस्टमेंट के मिक्स में जो है उन्होंने Tiger Global Management, TPG Tech Agencies, Chris Capital और फुटपाथ वेंचर्स से जो है टोटल 225 मिलियन डॉलर्स उन्होंने रेज कर लिए। इसके साथ ही एनसीआर बेस्ड विंजो ने भी यहाँ पे जो है सीरीज बी फंडिंग राउंड में जो है 18 मिलियन डॉलर रेज किए हैं, जहाँ पे इन पे जिन्होंने इन्वेस्ट किया है उनका नाम है मेकर्स फंड और न्यूयॉर्क बेस्ड कोर्टसाइड वेंचर्स। इन दोनों प्लेटफॉर्म्स के अलावा जो यहाँ पे एमपीएल की मेजर कॉम्पिटिटर है वो यहाँ पे पेटीएम फर्स्ट को बताया गया। बाकी दोस्तों मेरा आपसे यहाँ पे ये सवाल है कि आपको क्या लगता है कि जिस तरीके से fantasy gaming प्लेटफॉर्म्स यहाँ पे बढ़ रही हैं, जिस तरीके से उनमें इन्वेस्टमेंट हो रहा है, आगे आने वाले टाइम पे आपको लगता है कि ये जो मार्केट है fantasy gaming का जो मार्केट है वो और ज़्यादा यहाँ पे बढ़ने वाला है? जो भी आपके थॉट्स हैं वो मुझे कमेंट्स में बता सकते हैं। बाकी आपका वीडियो आपको पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर कर दीजिएगा और मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में। तब तक आप देखते रहिए next big brand को। Thanks for watching.